Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss. Chapter एक हज़ार सात सौ इक्यावन टू एक हज़ार सात सौ साठ। ऐसा लग रहा था कि उसकी उंगलियों के नीचे की त्वचा उसे अपने अंदर खींच रही है, जिससे वह असहाय रूप से उस स्पर्श को और अधिक महसूस करना चाहता है, जिससे उसका हाथ उसके पेट के गड्ढे से थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ रहा है, धीरे धीरे अदिति के सपाट छोटे पेट की ओर बढ़ रहा है और रुक रहा है, उसकी नाभि के ऊपर, मन सुन्न कर देने वाली खुशी में खोया हुआ। जून वू याओ खुद को रोक नहीं सका, लेकिन उसने अदिति को और भी कसकर गले लगा लिया और अपना सिर नीचे करके अपनी ठुड्डी उसकी गर्दन के पीछे रख दी और अपनी नाक में भरी खुशबू का आनंद ले रहा था। किसी भी सुगंधित पाउडर की सुगंध की तुलना में कड़वाहट का हल्का सा रंग उसके लिए अधिक आकर्षक था। अदिति का खूबसूरत शरीर पहले से ही जून वू याओ के आलिंगन में लिपटा हुआ था। उसकी पीठ कसकर उसकी पीठ से चिपकी हुई थी। अदिति की हर हल्की सांस जून वू याओ के सुन्न दिमाग में चिंगारी भड़का रही थी। पर्याप्त नहीं, यह अभी भी पर्याप्त नहीं है। जून वू याओ का हाथ धीरे धीरे अदिति के शरीर पर फिसला। जलते हुए स्पर्श ने जून वू याओ को लगभग पूरी तरह से दम घोंट दिया। उसकी हथेली के नीचे का कपड़ा बहुत पतला था, लेकिन इससे जून वू याओ असाधारण रूप से निराश हो गया। अचानक उसने कपड़े पर अपना हाथ पकड़ लिया और उसकी थोड़ी सी ताकत से पतला कपड़ा कुछ हद तक फट गया। ठंडी हवा में ठंडक अदिति की पीठ की त्वचा पर फैल गई और उसने अवचेतन रूप से अपने शरीर को गर्माहट की तलाश में स्थानांतरित कर दिया। बस उस थोड़े से बदलाव के साथ चिकनी कोमल त्वचा जून वू याओ की हथेली पर दब गई। जून वू याओ ने अदिति को कसकर गले लगा लिया। उसके पेट के निचले हिस्से में तेज लहर उठी क्योंकि अदिति की पीठ का छोटा हिस्सा उसे चिपक गया था। बीच में कपड़ा न होने से जो भावनाएं उसे पागल कर रही थी, वे तीव्रता में और भी तीव्र हो गई। जून वू याओ की आंखें गहरी और धुंधली हो गई। अदिति की गर्दन को चूमते समय उसकी आंखें आधी बंद हो गई। उसका हाथ बेदाग त्वचा को सहलाने के लिए लालची हो गया। अदिति की गर्दन पर उसकी संवेदनशील त्वचा पर कोमल चुंबन चुभ रहे थे। अदिति पर सुन्नता फैल रही थी क्योंकि उसकी भौहें हल्की सी सिकुड़ गई थी। और जैसे ही जून वू याओ ने धीरे से उसके कान की लौ को काटा, अदिति की आंखें अचानक खुल गई। जैसे ही अदिति जागी, उसने देखा कि कुछ पहले जैसा महसूस नहीं हो रहा था। अपनी पीठ पर महसूस होने वाली जलन भरी गर्मी ने उसे चौंका दिया और ऐसा लग रहा था कि उसे अपनी पीठ के पास अधिक तीव्र गर्मी महसूस हो रही है। आप हालांकि अदिति में भावनात्मक स्तर की कमी थी, लेकिन फिर भी वह एक डॉक्टर थी और उसने जितने पुरुष शरीरों का विच्छेदन किया था, उनकी संख्या अनगिनत थी। इसलिए स्वाभाविक रूप से उसे कम से कम पुरुष शरीर विज्ञान की बुनियादी बातों की सक्षम समझ होगी। एक पल में अदिति का चेहरा तुरंत गहरा लाल हो गया और उस पल उसकी ठंडी आंखों में घबराहट का एक दुर्लभ क्षण दिखाई दे रहा था क्योंकि उसने जून वू याओ की ओर देखा कि वह क्या कहने जा रहा है।
लेकिन इतनी गहराई में गिरने के बाद जून वू याओ ने अदिति को बोलने के लिए अपना मुंह खोलने का मौका नहीं दिया, बल्कि खुद को ऊपर उठाया और अदिति के थोड़े से खुले मुंह को बंद करने के लिए अपना सिर नीचे झुकाने से पहले उसके हाथों ने अदिति के सिर के दोनों तरफ को पकड़ लिया। मुँह चिलचिलाती गर्म जीभ अदिति के मुंह में घुस गई। वह निरंकुश रूप से हावी होने और जीतने की कोशिश कर रही थी, जैसे वह लगातार फुसफुसा रही थी। अदिति आश्चर्य से जड़ हो गई थी। उसकी नाक जून वू याओ की खुशबू से भर गई थी। उसका खूबसूरत शरीर जून वू याओ के ऊंचे फ्रेम से ढका हुआ था। वह उसे दूर धकेलने के लिए आसानी से हाथ उठा सकती थी, लेकिन स्तब्ध एहसास ने अदिति के हमेशा स्पष्ट दिमाग को गूदेदार बना दिया, पूरी तरह से खाली हो गया। उन सभी को जीतने की कोशिश में जून वू याओ बेचैन था और अतृप्त इच्छा से अभिभूत था। उसने अदिति के छोटे से हाथ को पकड़ने के लिए अपना हाथ उठाया। उस पल अदिति की सांसें रुक गईं, उसकी आंखें थोड़ी चौड़ी हो गई। छोटी अदिति, मदद करो। जून वू याओ ने अपना सिर पीछे उठाया, उसकी आधी बंद आंखें हल्की सी चमक उठीं। जून वू याओ की कर्कश आवाज अदिति के कानों में गूंजी, जिससे उसके दिल में शांति पैदा हो गई। अदिति ने गटक लिया। अकस्मात दरवाजे पर तेज दस्तकों की एक श्रृंखला ने उस पल के मादक धुंधलेपन को खत्म कर दिया। अदिति चौंक गई और वह उठना ही चाहती थी कि जून वू याओ ने उसे नीचे दबा दिया। उसकी आवाज में जून वू याओ के मुंह से निकली पीड़ा की झलक थी। एक पल इंतजार करें। वह गहरी और कर्कश आवाज वह थी जो अदिति ने पहले कभी नहीं सुनी थी, पीड़ा से भरी आवाज। अदिति ने हिलने की हिम्मत नहीं की और केवल आज्ञाकारी ढंग से बिस्तर पर लेट गई, क्योंकि दरवाजे पर लगातार दस्तक की आवाजें आती रही। जून वू याओ ने अपनी आंखें बंद कर रखी थी। पसीने की क्रिस्टलीय बूंदें उसके चेहरे पर फिसल रही थी, अदिति के कॉलरबोन पर टपक रही थी, जो थोड़ी गर्म महसूस हो रही थी। कुछ क्षण बाद जून वू याओ की सांसें सामान्य हो गई। उसने खुद को ऊपर धकेला और अदिति को वहां लेटे हुए देखा। सूरज की रोशनी खिड़की से कमरे में आ रही थी। हल्की रोशनी अदिति के शरीर को एक चमकदार चमक में ढक रही थी। जून वू याओ ने एक गहरी सांस ली, अचानक उठ गई, उस पर दूसरी नजर डालने की हिम्मत नहीं हुई। अदिति फिर धीरे से बिस्तर पर बैठ गई और तभी उसे पता चला कि उसके कपड़े अस्तव्यस्त अवस्था में थे। उसे एहसास हुआ कि उसका फटा हुआ लबादा उसके शरीर को पूरी तरह से नहीं ढक रहा था। फिर उसने अपने सामने कंबल लपेट लिया और बिस्तर के किनारे पर बैठे जून वू याओ को लाल चेहरे से घूरने लगी। जून वू याओ फिर उठे और अदिति को देने के लिए बगल की अलमारी से कपड़े का एक टुकड़ा निकाला। अदिति चुपचाप उसमें बदल गई। उसकी नजर जून वू याओ की आकृति पर टिकी रही, लेकिन उसने देखा कि उसने पूरे समय अपनी पीठ उसकी ओर रखी थी। यहाँ तक कि जब उसने उसे कपड़े दिए तो उसने अपना सिर नीचे झुका रखा था और उससे नजरें मिलाने की हिम्मत नहीं कर रहा था। न जाने क्यों अदिति के दिल में जो अजीब सी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी वह अचानक एक पल में गायब हो गई और उसके होठों के कोनों पर तुरंत मुस्कुराहट आ गई। दस्तक उन दोनों को परेशान करती रही। अदिति ने अपने कपड़े बदलने के बाद दरवाजे पर जाने और उसे खोलने से पहले अपना भेस वापस अपने चेहरे पर डाल लिया।
दरवाजे के बाहर एक ऐसा व्यक्ति खड़ा था जिसे अदिति ने देखने की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की थी। बहुत दिनों से मुलाकात नहीं हुई, गुयिंग ने अदिति के दरवाजे के बाहर खड़े होकर कहा। वह सुंदर चेहरा बिल्कुल शानदार मुस्कान से भरा हुआ था, लेकिन थोड़ी सी संकुचित आंखों की एक जोड़ी तीव्र रक्तपिपासु चमक से भरी हुई थी। अदिति ने नहीं सोचा था कि गुयिंग यहाँ आएगी, लेकिन जून वू याओ के अलावा किसी का सामना करते समय उसका दिमाग हमेशा पर्याप्त रूप से शांत रहता था। उसके चेहरे पर कुछ भी सामान्य नहीं दिखता था, लेकिन उसने गुयिंग को ठंडे भाव से घूरते हुए पूछा, क्या कुछ है मामला? गुयिंग थोड़ा मुस्कुराई, सिकुड़ी हुई आंखें अदिति के चेहरे पर घूम रही थी। ऐसा लग रहा था कि वह उसके चेहरे के हर सूक्ष्म विवरण का ध्यानपूर्वक अध्ययन करने की कोशिश कर रही थी। जून वू, या शायद क्या मुझे तुम्हें अदिति कहकर बुलाना चाहिए? अदिति की आंखें थोड़ी सिकुड़ गई। गुयिंग ने हल्की हंसी दी और कहा, यह अभी भी वैसा ही है जैसा कि आप देखने से पहले करते थे। आपकी आंखें अभी भी उतनी ही सुंदर हैं और आपके व्यवहार बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप पहले थे। लेकिन एक चीज है जिसके बारे में मैं बहुत उत्सुक हूँ। अगर मैं आपकी पहचान दूसरों के सामने प्रकट कर दूं तो क्या आपको लगता है कि आप अभी भी इस प्योर ग्रेस पैलेस से जीवित बाहर निकल पाएंगे? हम आत्मा जेड पैलेस के सहयोगी? गुयिंग की आवाज का स्वर थोड़ा ऊपर उठा, जिसमें आलस्य और उपहास की झलक थी। जैसे ही गुयिंग ने स्पिरिट जेड पैलेस शब्द का उल्लेख किया, अदिति को सब कुछ समझ में आ गया। उसने वास्तव में नहीं सोचा था कि जी जिन का भोलापन इस हद तक डूब जाएगा कि वह पूरे समूह की पहचान गुयिंग के सामने उजागर कर देगी। अदिति का दिल खिलखिला उठा, लेकिन उसका चेहरा ठंडा और बर्फीला बना रहा। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? मुझे समझ नहीं आ रहा है। गुयिंग हंसे और फिर कहा, तुम्हें समझ नहीं आया? ठीक है, आपको इसे ठीक से समझाने के लिए हमारे पास बहुत समय है। गुयिंग हंसे और फिर कहा, तुम्हें समझ नहीं आया? ठीक है, आपको इसे ठीक से समझाने के लिए हमारे पास बहुत समय है। अदिति ने गुयिंग को उदासीनता से देखा। क्या आप मुझसे अंदर जाकर बैठने के लिए नहीं कहेंगे? या आप पसंद करेंगे कि मैं यही आपकी असली पहचान की घोषणा करता हूँ? गुयिंग ने अपनी भौहें थोड़ी ऊपर उठाते हुए पूछा। उसकी आंखें अत्यधिक दुर्भावनापूर्ण लग रही थी। अदिति की नजर फिर धीरे धीरे गलियारे के नीचे दूसरी दिशा में देखने के लिए घूमी और फिर अपनी आंखें वापस घुमाकर गुयिंग की ओर देखते हुए बोली, मुझे लगता है तुम्हें वह मौका बिल्कुल नहीं मिलेगा। गुयिंग काफी हैरान था और वह बस कुछ कहने ही वाला था कि अचानक तेज कदमों की आवाज सुनाई दी। कदमों की गड़गड़ाहट के साथ एक तेज चीख थी जो अचानक शांत गलियारे में गूंज उठी। गुयिंग वहां पर है। अचानक अपना नाम पुकारे जाने की बात सुनकर गुयिंग की भौहें तुरंत सिकुड़ गई और उसने अपना सिर उस दिशा में घुमा लिया। उसने ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस की वर्दी पहने कई युवाओं को प्योर ग्रेस पैलेस के एक बुजुर्ग के साथ तेजी से उसकी ओर आते देखा। युवाओं के चेहरे पर भाव जरा भी अच्छे नहीं लग रहे थे और जो आंखें गुयिंग को घूर रही थी वे सभी नफरत से भरी हुई थी। अदिति ने अपनी आंखें नीची कर ली और फिर ऐसी आवाज में कहा जिसे केवल गुयिंग और वह ही सुन सकते थे, अब आप कौन कहेंगे कि बड़ी मुसीबत में है?
गुयिंग के दिल में एक अशुभ भावना जाग उठी जब लोगों के समूह ने उसके ठीक बगल में आने का आग्रह किया। गुयिंग, तुम्हें निश्चित रूप से बहुत बुरा लगा है, ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के एक युवक ने तुरंत गुयिंग को जोर से डांटने के लिए अपनी उंगली उठाई। गुयिंग ने एक गहरी सांस ली और फिर अमित्र नवागंतुकों का सामना किया। जब मेरा पित्त अच्छा है या नहीं तो इस पर टिप्पणी करने के लिए आपको यहाँ कूड़े के ढेर की जरूरत नहीं है, गुयिंग ने उपहास के साथ उत्तर दिया। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के युवा गुस्से से कांप उठे। वह जल्दी से प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग की ओर देखने लगा और शिकायत की, बुजुर्ग, गुयिंग अब तक इतना अहंकारी बना हुआ है। यह आपके प्योर ग्रेस पैलेस के परिसर में हुआ, इसलिए इस मामले से कैसे निपटा जाना चाहिए यह इस पर निर्भर करता है कि आप और आपके लोग क्या करते हैं। प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग का चेहरा बदसूरत रंग में बदल गया था और उसकी नजर गुयिंग पर टिकी हुई थी। अंदर से अत्यधिक द्वंद्व महसूस करते हुए उन्होंने हल्के से आह भरी और फिर कहा, युवा मास्टर गु, कल प्योर ग्रेस पैलेस में कुछ हुआ और ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों का कहना है कि आप इस मामले में शामिल हैं। क्या मैं आपसे अनुरोध कर सकता हूं कि कृपया मेरे साथ आकर मामले को स्पष्ट रूप से समझाएं? गुयिंग की भौहें ऊपर की ओर झुक गई। ओह, क्या हुआ? यह जीवन और मृत्यु का मामला है, प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग ने कहा। गुयिंग के दिल में बेचैनी और अधिक तीव्र हो गई। वह पहले से ही ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों के उग्र समूह से घिरा हुआ था और वह देख सकता था कि प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग का व्यवहार थोड़ा तनावपूर्ण था। गुयिंग फिर अचानक हंस पड़ी। ठीक है, फिर मैं आपके साथ आने के लिए एक यात्रा करता हूँ। उस पल में गुयिंग को अदिति के साथ परेशानी होने की चिंता नहीं रह गई थी। प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग और ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों के समूह से घिरा हुआ वह अदिति के दरवाजे से दूर जाने लगा। गुयिंग को वापस जाते हुए देखकर अदिति की आंखों में खुशी की चमक आ गई। इससे पहले कि उसने अपने हाथ की पकड़ को छोड़ा जिसने दरवाजे को कसकर पकड़ रखा था, अपना सिर घुमाया और जून वू याओ को देखा जो बिल्कुल जानलेवा गुस्से से भर रहा था। तुम्हें इतना गुस्सा होने की क्या जरूरत है, अदिति ने एक अनजानी मुस्कान के साथ कहा जब उसने जून वू याओ की नजर को देखा जो सूक्ष्मता से बदल गई थी। जैसे ही गुयिंग ने अपना पहला वाक्य पूरा किया, जून वू याओ में हत्या पहले ही बढ़ चुकी थी। यदि यह तथ्य न होता कि उसने उसे बाहर निकलने से रोकने के लिए दरवाजा बंद कर दिया होता तो गुयिंग उस दरवाजे के ठीक सामने पहले ही मर चुकी होती। फिर जून वू याओ ने अदिति की पतली कमर पर अपना हाथ रखकर उसे अपने आलिंगन में खींच लिया। गुस्सा नहीं, बस लोगों को मारने का मन हुआ, बस इतना ही। उनके महान कार्य में बाधा डालने के बाद उन्होंने अदिति को इस तरह धमकी भी दी। यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि वह अनजाने में अदिति को चोट पहुंचा सकता है तो जून वू याओ ने उसे मार डाला होता। अदिति ने फिर कहा, उसे मारने के लिए हमें तुम्हें उंगली उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। एक अच्छा शो देखना चाहते हैं। फिर उसने जून वू याओ की ठोड़ी को चंचलतापूर्वक गुदगुदी करने के लिए अपना हाथ उठाया और जून वू याओ ने उसकी उंगली पर काटने के लिए अपना सिर नीचे किया। चूंकि यह सब आपके द्वारा स्थापित किया गया था, इसलिए मुझे स्वाभाविक रूप से इसे देखना होगा। गुयिंग को प्योर ग्रेस पैलेस के मुख्य महल हॉल में लाया गया।
महल के हॉल के भीतर प्योर ग्रेस पैलेस के कई बुजुर्गों के अलावा ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्य बैठे थे और ब्लड फींड पैलेस के लोग भी तेजी से अंदर आ रहे थे। अन्य महलों के कई शिष्य जिन्हें स्थिति की जानकारी मिल गई थी, वे भी जल्दी जल्दी उस स्थान के चारों ओर इकट्ठा होने लगे। मुख्य महल हॉल के अंदर गुशिन यान ब्लड फींड पैलेस के शिष्यों के एक समूह के बीच खड़ी थी। उसकी भौहें थोड़ी ऊपर उठी हुई थी। वह नहीं जानती थी कि क्या हुआ था, लेकिन प्योर ग्रेस पैलेस से खबर मिलने के बाद वह यहाँ आई थी कि उन सभी को पैलेस हॉल में आना था। और अब जब उसने गु यिंग को प्योर ग्रेस पैलेस के एक बुजुर्ग द्वारा व्यक्तिगत रूप से ले जाते हुए देखा, तो उसके दिल में एक अशुभ पूर्वाभास की एक बुरी भावना अनायास ही जाग उठी। अदिति और जून वू याओ इस शानदार शो को देखने के लिए चुपचाप भीड़ के पीछे छुपे हुए थे। गु यिंग महल के हॉल में सीधे पीठ के बल खड़ा हो गया। उन्होंने बिना कोई सम्मान दिखाए हॉल में बैठे कई बुजुर्गों की ओर देखा और कहने के लिए अपना मुंह खोला, हमें इतनी बड़ी संख्या में लोगों को इकट्ठा करने की क्या आवश्यकता है? अगर तुम्हें कुछ पूछना है तो गोली मार दो। प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्गों में से एक ने अपनी आंखों के सामने उज्जवल और सुंदर दिखने वाले युवा को घूरने के लिए अपनी भौहें सिकोड़ ली। यदि वह कर सके तो वह इस तरह के संकटग्रस्त पानी से कलंकित नहीं होना चाहेगा। हालांकि ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के उग्र शिष्यों से सजे महल के हॉल के किनारों को देखकर वह केवल अपने दिल में आ भर सकता था। गु यिंग, कल दोपहर तुम कहाँ थे? बड़े ने पूछने के लिए अपना मुंह खोला। गु यिंग ने उत्तर दिया, मैं स्वाभाविक रूप से अपने कमरे में था। तो फिर क्या तुम वहां से हट गए? फिर बड़े ने पूछना जारी रखा। यह सुनकर गु यिंग को पहले ही पता चल गया था कि कुछ ठीक नहीं लग रहा है, लेकिन वह यह पहचानने में सक्षम नहीं था कि उस बिंदु पर वास्तव में समस्या क्या थी, और इसलिए वह केवल इतना ही कह सका, मैं अपनी बहन की तलाश में बाहर गया था। और तुम कहाँ गए थे? बुजुर्ग कायम रहा। गु यिंग ने तब उत्तर दिया, मैं जुगे यिंग की तलाश में गया था, लेकिन वह वहां नहीं था। गु यिंग ने अभी यह कहना समाप्त ही किया था कि ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों ने हंगामा मचा दिया। क्या बिल्कुल बकवास है। हमारे युवा भगवान ने कल अपने कमरे से एक कदम भी बाहर नहीं निकाला। जब आप उसे ढूंढने आए तो वह वहां कैसे नहीं हो सकता था? चलो भी, तुमने इतना घृणित कार्य किया और तुम अब भी इससे इनकार करने का प्रयास कर रहे हो। क्या आप सचमुच सोचते हैं कि हमारा ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस ऐसे पुशोवर है? ड्रैगन स्लेयर पैलेस के शिष्य गु यिंग को कसकर भींचे हुए दांतों से देख रहे थे। यदि प्योर ग्रेस पैलेस के लोगों ने उन्हें नहीं रोका होता तो शायद वे सभी गु यिंग को टुकड़े टुकड़े करने के लिए उस पर कूद पड़े होते। जुगे यिन उस समय अपने कमरे में था। गु यिंग की भौहें एक साथ सिकुड़ गई। जब वह कल जुगे यिन को ढूंढने गया था तो उसे जुगे यिन का कोई संकेत नहीं मिला। कमरा पूरी तरह से खाली था और उसे वहां किसी की मौजूदगी का एहसास नहीं हुआ था। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्य यह क्यों कह रहे थे कि जुगे यिन कभी अपने कमरे से बाहर नहीं गया था? मैं ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के हमारे मेहमानों से विनती करता हूं कि कृपया शांत रहें। इस मामले में हम निश्चित रूप से इसकी तह तक पहुंचेंगे, प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग ने तुरंत कहा।
एक ओर यह ब्लड फींड पैलेस था और दूसरी ओर ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस। दोनों ऐसी संस्थाएं थीं जिन्हें प्योर ग्रेस पैलेस विरोध करने का जोखिम नहीं उठा सकता था, न ही वे अपमानित करने का साहस कर सकते थे। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस की ओर से हंगामा थोड़ा शांत होने की प्रतीक्षा करते हुए प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग ने फिर कहना जारी रखा, गुयिंग, आपने ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों के शब्द सुने हैं। उनके युवा भगवान जो जुगे यिन है, कल अपने कमरे से बाहर नहीं निकले थे और कल पूरे दिन जो एकमात्र व्यक्ति वहां उसकी तलाश में गया था वह केवल आप ही थे। इसके अलावा आपके वहां जाने के बाद जुगे यिन दुर्भाग्य में पड़ गए। आप इस मामले में खुद को कैसे समझाएंगे? दुर्भाग्य? उसे क्या हुआ? गुयिंग के दिल में मंडरा रही तीव्र बेचैनी और अधिक स्पष्ट हो गई क्योंकि उसे लगने लगा कि वह शायद कुछ भूल गया है। वह मर चुका है, प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग ने कहा। गुयिंग की आंखें थोड़ी चौड़ी हो गई। जुगे यिन मर गया था और वह अपने ही कमरे में मर गया। इसकी खोज उस सुबह ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के एक शिष्य को हुई जब वह जुगे यिन को नाश्ते के लिए जाने के लिए कहने गया। उस दिन जुगे यिन के कमरे में कदम रखने वाला पहला व्यक्ति लगभग अचंभित रह गया था। पूरा कमरा खून की अत्यधिक दुर्गंध से भर गया था और हर कोई जुगे यिन का निशान नहीं ढूंढ पाया था, लेकिन केवल एक व्यक्ति की लाश देखी थी जो कमरे में खूनी खूनी ढेर में बदल गई थी और उस लाश पर सामान जुगे यिन ने जो पहना था उससे बिल्कुल मेल खाता था। प्योर ग्रेस पैलेस के चिकित्सक जांच करने गए थे और पीछे छोड़े गए कंकाल के अवशेषों से पता चला कि पीड़ित की उम्र और ऊंचाई भी पूरी तरह से जुगे यिन से मेल खाती थी। जुगे यिन के कमरे में बुरी तरह क्षतिग्रस्त और तबाह हुए मानव अवशेषों का एक सेट दिखाई दे रहा है और चाहे वह सामान हो या मृत शरीर की विशेषताएं, वे जुगे यिन से पूरी तरह मेल खाते हैं। इसके अलावा जुगे यिन हर किसी की नजरों से ओझल हो गया था और इसलिए इसके बारे में सोचने की जरूरत के बिना हर कोई जानता था कि सड़ते हुए मांस का ढेर निश्चित रूप से जुगे यिन होना चाहिए। खून खराबे से भरे ऐसे अविश्वसनीय दृश्य ने ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के युवाओं को तुरंत उनके दिमाग से बाहर कर दिया। Zhuge Yin dragon slayers palace lord का इकलौता बेटा था और वह ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस की आशा को अपने कंधों पर उठाए हुए था, लेकिन अब प्योर ग्रेस पैलेस में उसकी बिना सोचे समझे हत्या कर दी गई, यहाँ तक कि उसके शरीर को भी असहनीय रूप से क्षतविक्षत कर दिया गया। ऐसा दृश्य अपनी आंखों से देखकर ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के युवा भला कैसे शांत रह पाए? मैं कल जुगे यिन से बिल्कुल नहीं मिला था। जुगे यिन की मृत्यु के बारे में सुनते ही गु यिंग के दिल में संदेह का बादल तुरंत छंट गया जब उस पर बिजली गिरी। वह खोया हुआ टुकड़ा जिसे वह भूल गया था, आखिरकार सतह पर आ गया। जी जिन ने इससे पहले उसे अदिति की योजना के बारे में बताया था, लेकिन उसने इसमें एक बड़ी खामी देखी थी और इस पर विश्वास नहीं किया था। लेकिन संयोगवश गु शिन यान को जुगे यिन से मिलने के लिए बाहर जाने के लिए आमंत्रित किया गया था, जिसके बाद उसके पास जुगे यिन से मिलने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा था। अंततः जुगे यिन की अचानक इतनी रहस्यमय तरीके से मृत्यु हो गई थी।
बिल्कुल बकवास। आप स्पष्ट रूप से कल यंग लॉर्ड के कमरे में गए थे। हम सबने इसे देखा। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के कई शिष्य जिन्होंने गुयिंग को जुगे यिन के कमरे में जाते देखा था, तुरंत बाहर कूद गए। गुयिंग ने अपने दिल के गुस्से को दबाते हुए शांति से कहा, मैं उसके कमरे में गया, लेकिन मुझे वह अंदर नहीं मिला। गुयिंग, तुम आंखें फैलाए पड़े हो। हमारे युवा भगवान ने कल एक बार भी अपना कमरा नहीं छोड़ा था और यह सब यहाँ हम में से हर किसी ने देखा था। आप एकमात्र बाहरी व्यक्ति थे जो कल वहां गए थे और आपके जाने के बाद हमारे यंग लॉर्ड की मृत्यु हो गई थी। आपने नहीं किया तो फिर कौन कर सकता है? क्या मैं पूछ सकता हूँ कि एक शव को इस हद तक कौन नष्ट करेगा? इसके अलावा तुम्हारे जैसा उन्मत्त रूप से क्रूर एक और कौन हो सकता है? जुगे यिन का शरीर दयनीय स्थिति में छोड़ दिया गया था, यहाँ तक कि जो चिकित्सक शरीर का निरीक्षण करने के लिए वहां गए थे, उन्होंने मौके पर लगभग उल्टी कर दी थी। यदि जन्मदिन समारोह के लिए प्योर ग्रेस पैलेस में आए सभी मेहमानों में से पूछा जाए कि किसने अपने विरोधियों पर सबसे रक्तरंजित और खूनी हमले किए, तो वह निस्संदेह गुयिंग होगा। गुयिंग की अत्यधिक खूनी पद्धतियां बारह महलों में दूर दूर तक जानी जाती थी। यह गलत है। अचानक अचानक एक आवाज आई। गुशिन यान जो एक तरफ खड़ा था, अचानक सबके सामने गुयिंग के पास आकर खड़ा हो गया। उसने प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग की ओर देखा और फिर कहा, ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों ने कहा कि जुगे यिन कल अपने कमरे से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकले थे, लेकिन मैंने कल जुगे यिन के साथ एक लंबी इत्मीनान से सैर की थी। यदि ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों ने जो कहा वह सच है, तो वह कौन था जिसे मैंने देखा था? पूरी घटना के बारे में जो कुछ कहा गया, उसे सुनकर वास्तव में गुशिन यान को ठंडे पसीने आ गए। लेकिन ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों ने जिस समय का उल्लेख किया था, उसके आधार पर वह वही समय था जब वह जुगे यिन से अलग हुई थी। उस समय के आधार पर गणना करते हुए गुयिंग स्वाभाविक रूप से जुगे यिन को उसके कमरे में नहीं देख पाएगा, तो वह उसे मार भी कैसे सकता है? इसके अलावा उसने जुगे यिन को अपनी आंखों से देखा था, इसलिए यह तथ्य कि ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्य दावा कर रहे थे कि जुगे यिन ने एक बार भी अपना कमरा नहीं छोड़ा था, स्वाभाविक रूप से झूठ होगा। गुशिन यान, आप गुयिंग की छोटी बहन हैं, क्या आपको लगता है कि कोई आपकी बातों पर विश्वास करेगा? ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के युवाओं ने तुरंत गुशिन यान पर केवल गुयिंग को बंधन से हटाने की कोशिश करने का आरोप लगाया। गुशिन यान ने तब अपनी अभिव्यक्ति में जरा भी बदलाव किए बिना कहा, मुझ पर विश्वास किया जाए या नहीं, यह सिर्फ आपके और मेरे द्वारा तय नहीं किया जाना है। जब मैं कल जुगे यिन से मिला तो बहुत से लोगों ने इसे देखा। मैंने जो कहा है वे उसके गवाह हो सकते हैं। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के युवाओं ने स्पष्ट रूप से गुशिन यान के स्पष्टीकरण पर विश्वास नहीं किया, लेकिन प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग पूछने के लिए गए और कई लोगों से पुष्टि प्राप्त करने में कामयाब रहे जिन्होंने वास्तव में गुशिन यान और जुगे यिन को टहलते हुए देखा था। बगीचा। इसके साथ ही चीजें अचानक काफी अजीब हो गई।
ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्य इस बात पर अड़े हुए थे कि जुगे यिन ने कल पूरे दिन कभी भी अपना कमरा नहीं छोड़ा था और इसलिए उनके लिए गुशिन यान से मिलना असंभव था। और दूसरी ओर गुशिन यान ने गवाहों के एक समूह को बाहर निकाला था, जिन्होंने उसे अपनी आंखों से जुगे यिन से मिलते देखा था, जिससे गु यिंग का सारा संदेह खत्म हो गया था। दोनों पक्ष झुकने को तैयार नहीं थे और वे लगभग मुख्य महल हॉल में ही लड़ने लगे। प्योर ग्रेस पैलेस के बुजुर्ग उस समय अत्यधिक भ्रमित महसूस कर रहे थे। यदि यह घटना निर्विवाद रूप से गु यिंग द्वारा की गई थी तो चीजों से निपटना थोड़ा आसान हो सकता है। कम से कम ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस अपना लक्ष्य पूरी तरह से ब्लड फींड पैलेस और गु यिंग पर केंद्रित कर देगा और वे गु यिंग के खिलाफ न्याय कैसे मांगना चाहते हैं, यह केवल दो महलों के बीच का मामला होगा। लेकिन अब सिर्फ इस मुद्दे पर कि क्या जुगे यिन अपने कमरे से चला गया था, पहले से ही कई अलग अलग चर सामने आ गए हैं, जिससे किसी के लिए भी अपराध को गु यिंग पर मजबूती से थोपना असंभव हो गया है। अगर चीजें ऐसे ही चलती रही तो केवल ब्लड फिएंड पैलेस और ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस ही इसमें फंसेंगे नहीं, बल्कि उनका प्योर ग्रेस पैलेस भी इससे अपना हाथ नहीं धो पाएगा। आखिरकार जुगे यिंग की उनके प्योर ग्रेस पैलेस में हत्या कर दी गई और उनकी मौत का कारण भी पता नहीं चल सका। इस स्थिति में प्योर ग्रेस पैलेस को स्वाभाविक रूप से ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस का क्रोध झेलना पड़ेगा और ब्लड फींड पैलेस निश्चित रूप से इस बात से नाराज होगा कि उन्हें इस घटना में फंसाया गया था और मामले को बुरी तरह से संभालने के लिए प्योर ग्रेस पैलेस को दोषी ठहराया जाएगा। उस समय दो पूरी तरह से विरोधाभासी विचारों वाली अत्यधिक अस्पष्ट स्थिति ने तुरंत तीन महलों को कीचड़ में खींच लिया। महल के हॉल में ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्य और ब्लड फींड पैलेस के शिष्य एक गर्म बहस में लगे हुए थे और गु यिंग हॉल के बीच में अपने चेहरे पर ठंडे भाव के साथ खड़ा था। उसके दिल में ठंडक बढ़ रही थी। अब उसे यह बात समझ में आ गई, समस्या की जड़ कहाँ है। अपनी आंखों के सामने उस अराजक स्थिति को देखकर गु यिंग को अंततः जून वू के असली इरादे का एहसास हुआ। वह बच्चा न केवल चाहता था कि उसे जुगे यिन की हत्या का अपराध झेलना पड़े, बल्कि इन सबके तहत एक अनसुलझा रहस्य बनाकर ब्लड फिएंड पैलेस और ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के बीच संघर्ष को भी भड़काना था, और वह यह था कि क्या जुगे यिन बाहर आ गया था उसका कमरा। यदि उसका अनुमान गलत नहीं था तो जुगे यिन बिल्कुल वैसा ही रहा होगा जैसा ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के शिष्यों ने कहा था, जहां उसने कमरे से बाहर कदम नहीं रखा था। और जो व्यक्ति गुशिन यान से मिलने गया था वह कोई और था। इस सब के पीछे का मकसद ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के यंग लॉर्ड की मौत को तीन महलों के बीच संघर्ष भड़काना था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि गुशिन यान ने क्या कहा, ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के लोग इस बात पर अड़े थे कि वह सिर्फ झूठ बोल रही थी और गु यिंग ही हत्यारा था। लेकिन अन्य विरोधाभासी बयानों और अनसुलझे संदेह अभी भी मौजूद होने के कारण प्योर ग्रेस पैलेस ने इस पर कोई निर्णय लेने की हिम्मत नहीं की, बल्कि चीजों को सुचारू करने की कोशिश की। इस तरह blood fiend palace, dragon slayers palace और प्योर ग्रेस पैलेस को संघर्ष और अनसुलझी शिकायतों की स्थिति में आपस में लड़ने और द्वेष रखने के लिए मजबूर किया जाएगा। और यह सब इसलिए था क्योंकि जुगे यिन की मौत के पीछे की सच्चाई को सुलझाया नहीं जा सका था। जुगे यिन की मौत का दोष केवल निर्विवाद रूप से गु यिंग के सिर पर मढ़ने की तुलना में यह कहीं अधिक वीभत्स था। अदिति, मैंने वास्तव में तुम्हें कम आंका है, एक बार फिर तुम्हारे हाथों में पड़ने के लिए, गु यिंग ने खुद से कहा। उसकी आंखें सिकुड़ गई।
जैसी स्थिति थी, अगर वह अभी भी उस साजिश को पूरी तरह से नहीं देख पाया जिसमें अदिति ने उसे फंसाया था, तो वह वास्तव में बहुत मूर्ख होगा। और वर्तमान स्थिति में भले ही उसने अदिति की सारी योजना देख ली हो, फिर भी उसने जो कुछ कहा उस पर विश्वास नहीं किया जाएगा। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस और ब्लड फेंड पैलेस के युवा मुख्य महल हॉल में सभी के सामने एक भयानक बहस में लगे हुए थे। प्योर ग्रेस पैलेस के शिष्य स्थिति पर नियंत्रण खोने लगे थे और अन्य महलों के युवा जो कार्रवाई देखने के लिए यहाँ आए थे, उम्मीद कर रहे थे कि यह घटना जितनी बड़ी होगी उतना ही अच्छा होगा। तीन महलों के भीतर फंस जाने से क्या इससे उंगली उठाने की आवश्यकता के बिना अन्य महलों को लाभ नहीं होगा? अदिति छुपी रही क्योंकि वह अपने सारे परिश्रम के फल की प्रशंसा कर रही थी। इस बिंदु पर वह निश्चिंत हो सकती थी कि गु यिंग हत्या करने के अपराध से बच नहीं सकती थी और उसकी योजना सफल हो गई थी। उस सारी अव्यवस्था के बीच एक आकृति महल के हॉल के दरवाजे तक पहुंचने की हड़बड़ी में लड़खड़ाती हुई आई। जी जिन ने महल के हॉल के भीतर अराजक हंगामे को देखकर सदमे में देखा। जब उसने गु यिंग को देखा जो भीड़ के बीच में खड़ा था, ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के युवाओं द्वारा शापित और शपथ ली जा रही थी, और उसका दिल अचानक पसीज गया। यहाँ क्या हुआ था? यहाँ आते समय जी जिन ने पहले से ही अन्य महलों के युवाओं को इस पर चर्चा करते हुए सुना था और जो कुछ भी हुआ था उसे जान लिया था। लेकिन यह सब वास्तव में उतना सरल नहीं था जितना उसने शुरू में सोचा था। जुगे यिन की मृत्यु हो गई है। रहस्यमय परिस्थितियों में मृत्यु हो गई और सभी ने जुगे यिन की मौत का दोष गु यिंग पर डाल दिया। जिस क्षण से उसने गु यिंग की आकृति देखी, जी जिन को तुरंत महसूस हुआ जैसे किसी ने उसकी सारी ताकत चूस ली है और उसके पैर बेकाबू हो गए हैं। यह देखकर कि वह गिरने वाली थी, उसने महल के हॉल की चौखट को जोर से पकड़ लिया। यह इस तरह जारी नहीं रहना चाहिए। जुगे यिंग को यंग मास्टर गो ने नहीं मारा था। उसे गु यिंग को उसकी दुविधा से बाहर निकालना होगा। जी जिन ने एक गहरी सांस ली और महल के हॉल में चलने की कोशिश की। उस पल वह अपने मन में जो कुछ भी सोच रही थी वह केवल गु यिंग को बचाने के लिए था और इसके अलावा और कुछ भी मायने नहीं रखता था। भले ही उसे अपनी पहचान उजागर करनी पड़े, वह गु यिंग की बेगुनाही साबित करेगी। हालांकि जी जिन ने प्योर ग्रेस पैलेस के मुख्य महल हॉल में अपना एक पैर रखा ही था कि अचानक एक शक्तिशाली हाथ उसके मुंह पर आ गया जिसने उसकी आश्चर्य भरी चीख को बाहर निकलने से रोक दिया। फिर एक और शक्तिशाली हाथ तेजी से उसकी कमर के चारों ओर घूम गया और उसे जबरदस्ती महल के हॉल के दरवाजे से दूर खींच लिया। महल के हॉल के अंदर शोर शराबा था और किसी को भी जी जिन के आगमन का पता नहीं चला, न ही उन्होंने उसे किसी द्वारा अपहरण करते देखा। घबराहट से उन्मत्त तक जी जिन की नजर महल के हॉल पर पड़ी। अचानक उसने जून वू को एक कोने में खड़ा देखा। जून वू सीधे उसे घूर रहा था। उस जोड़ी ठंडी साफ आंखों ने उसके पूरे अस्तित्व को झकझोर कर रख दिया। उसने जून वू को अपना हाथ ऊपर उठाते हुए और अपनी तर्जनी को अपने होठों पर दबाते हुए चुप रहने का इशारा करते हुए देखा। पूरी तरह से शांत जून वू को अविश्वास से घूरते हुए जी जिन की आंखें अनायास ही चौड़ी हो गई और फिर उसके दिल में एक भयानक एहसास जाग उठा। यह वही है। यह सब शुरू से ही जून वू द्वारा योजनाबद्ध था। जी जिन ने इस सब पर विश्वास करने से इनकार कर दिया, लेकिन उसकी आंखों के सामने की हकीकत ने उसे यह एहसास करने के लिए मजबूर कर दिया कि उसकी हर कार्रवाई जून वू की नजरों से बच नहीं पाई थी।
जून वू को शुरू से ही गुयिंग के साथ अपनी बातचीत के बारे में पता चल गया होगा और उसने यह भी अनुमान लगाया था कि वह गुयिंग को योजना बताएगी। उस सारे डर से भरकर और अत्यधिक व्याकुल होकर जी जिन को चुपचाप महल के हॉल से दूर ले जाया गया। अदिति ने फिर महल के हॉल में रैकेट को देखने के लिए अपनी आंखें पीछे घुमाई, उसके मुंह के किनारों पर एक फीकी मुस्कान उभर रही थी। इस घमासान को पूरी तरह से पूरा करने के लिए इस सब में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति वह नहीं बल्कि हुआ याओ थी। अदिति ने उस दिशा में देखा जहां भीड़ के भीतर कम महत्वपूर्ण हुआ याओ था। किसी ने नहीं सोचा होगा कि गुशिन यान जिस जुगे यिन से मिला था वह वास्तव में हुआ याओ के रूप में था। और प्योर ग्रेस पैलेस की जांच को विफल करने के लिए हुआ याओ के कदम उठाने से पहले अदिति ने जानबूझकर हुआ याओ को उनके दो महलों के शिष्यों के ठीक सामने कियाओचू के साथ एक बड़ी लड़ाई में शामिल कर दिया था। उसके बाद कियाओचू और हुआ याओ ने प्योर ग्रेस पैलेस के मैदान को उधार लेकर एक तीव्र लड़ाई में भाग लिया था। एक बार सबकी नजरों से ओझल हो जाने के बाद हुआ याओ ने परिवर्तन से गुजरने का अवसर लिया और मैदान के बाहर युवाओं को भ्रमित करने के लिए युद्ध की विभिन्न ध्वनियां पैदा करने के लिए कियाओचू को मैदान के भीतर अकेला छोड़कर भाग गया। क्योंकि वे दोनों पहले भी एक बार battle of deities grand meet के दौरान झगड़ चुके थे, इसलिए जब उन दोनों ने इतना हंगामा मचाया तो कोई संदेह पैदा नहीं हुआ। और इस सब के पीछे यह सब साजिश को निर्बाध रूप से आगे बढ़ने में सक्षम बनाने के लिए किया गया था, ताकि अगर ब्लड फिएंड पैलेस और ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस इसकी जांच करें तो उन्हें कभी भी वह उत्तर नहीं मिल पाएगा जो वे चाहते हैं, क्योंकि अदिति ने उन सभी के लिए ऐसी अपूरणीय स्थिति पैदा कर दी थी जिसे वे कभी भी हल नहीं कर पाएंगे। अदिति जानती थी कि इस घटना का कोई निष्कर्ष नहीं निकलेगा और तीनों महलों के दिलों में एक कांटा बैठ जाएगा। ड्रैगन स्लेयर्स पैलेस के यंग लॉर्ड की मौत को निश्चित रूप से नजरअंदाज नहीं किया जाएगा और इतनी आसानी से छुपाया नहीं जाएगा। बारह महलों की अराजकता इसी क्षण से शुरू होगी। अदिति को अब और देखने में कोई दिलचस्पी नहीं थी और उसने चुपचाप महल के हॉल के बीच में खड़े गुयिंग पर अंतिम नजर डालने के लिए खुद को घुमाया। यह फैन जुओ की ओर से मांगा गया न्याय था, अपने पिता की हत्या का प्रतिशोध, जहां दोनों एक ही आकाश के नीचे एक साथ नहीं रह सकते। अव्यवस्थित महल हॉल में किसी ने अदिति के जाने पर ध्यान नहीं दिया। जी जिन को ये गु द्वारा जबरन उसके कमरे में वापस लाया गया। पूरे रास्ते उसका मुंह ये गु के हाथ से ढका हुआ था। चाहे उसने कितना भी संघर्ष किया हो, वह ये गु की पकड़ से मुक्त होने में असमर्थ थी। अदिति मुख्य महल हॉल से बाहर आने के बाद सीधे जी जिन के कमरे में आई। कमरे में जी जिन ने ये गु को लगातार लात मारी और पीटा, फिर भी छूटने की कोशिश कर रहा था। ये गु का चेहरा पहले से ही बेहद बदसूरत हो गया था और खुद को उस लड़की के जीवन को कुचलने से रोकने के लिए जो गंभीर रूप से मौत का सामना कर रही थी, ये गु ने जी जिन को बांधने का फैसला किया और उसके मुंह पर एक रूमाल बांध दिया जहां वह नहीं होती। हिलने डुलने में सक्षम एक भी आवाज नहीं निकाल सकता। जी जिन बुरी तरह से कुर्सी से बंधी पड़ी थी, बंधी हुई थी और उसका मुंह बंद था। उसकी आंखें बहुत लाल हो गई थी।
जब उसने जून वू को अंदर आते देखा तो वह अपने बंधनों से संघर्ष करने लगी। उसके मुंह से अंतहीन दबी दबी चीखें निकल रही थी, जबकि अदिति को घूरने वाली आंखें अविश्वास से भर गईं। अदिति धीरे धीरे कमरे में चली गई, दरवाजा अपने पीछे बंद कर लिया और फिर बगल में एक कुर्सी पर बैठ गई। इस सब के दौरान जी जिन की रक्तरंजित आंखों ने शुरू से अंत तक उस आकृति को बिल्कुल भी नहीं छोड़ा। उंग उंग जी जिन अस्पष्ट आवाजें निकालती रही। आगे झुकते समय उसका शरीर संघर्ष कर रहा था। ये गु, जो उसके पीछे खड़ा था, ने अपनी भौहें थोड़ी सी सिकोड़ ली और उसने अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसे नीचे दबाने की कोशिश की। हालांकि अदिति ने अचानक अपना हाथ उठाया, जिससे ये गु की हरकत रुक गई और उसने फिर कहा, उसे खोल दो। ये गु आश्चर्यचकित रह गया। यहाँ तक कि एक मूर्ख भी यह देख पा रहा था कि जी जिन अदिति के प्रति कोई मित्रता नहीं दिखा रहा था। अगर उसे इस समय रिहा कर दिया जाता तो। ये गु थोड़ा झिझक रहा था। उसने अवचेतन रूप से अदिति के पीछे खड़े जून वू याओ को देखा और जून वू याओ से हल्का सा सिर हिलाने के बाद ये गु ने फिर अपने होंठ कड़े कर लिए, जबकि वह थोड़ा अनिच्छा से जी जिन पर लगे प्रतिबंधों को हटाने के लिए चला गया। जून वू, तुम इतने नीच कैसे हो सकते हो? जैसे ही जी जिन को आजादी मिली, वह तुरंत खड़ी हो गई और अपना हाथ ऊपर उठाकर अदिति की ओर छलांग लगा दी और ऐसा लग रहा था जैसे वह सीधे अदिति के चेहरे की ओर फेंका जा रहा हो। लेकिन इससे पहले कि जी जिन अदिति को थोड़ा सा भी छू पाता, एक अत्याचारी शक्ति जी जिन के पेट में घुस गई, जिससे उसका पूरा शरीर उड़ गया। यदि आप जीने से थक गए हैं तो मैं आपकी इच्छा पूरी कर सकता हूँ, अदिति के पीछे खड़े होकर जून वू याओ ने मुस्कुराते हुए कहा। उसकी हथेली में जमा काली धुंध धीरे धीरे खतरनाक रूप से घूम रही थी। जी जिन भारी मात्रा में जमीन पर गिर पड़ी, उसके मुंह से तुरंत खून की धार निकल पड़ी। वह जमीन पर बुरी तरह पड़ी हुई थी। उसका खून से सना हुआ चेहरा धीरे धीरे ऊपर उठ रहा था। उसकी आंखों में आंसू छलक रहे थे और नफरत बढ़ रही थी क्योंकि वह अदिति को घूर रही थी। मुझे पता है कि मैं आपका मैच नहीं हूँ, लेकिन जून वू, आपकी घृणित बेशर्मी देरसबेर लोगों को पता चल जाएगी। आप जैसा व्यक्ति हमारे महल के साथ जुड़ने के योग्य नहीं है प्रभु। जी जिन को यह याद करने की हिम्मत नहीं हुई कि गुयिंग का वह उजाड़ पिछला हिस्सा महल के हॉल में था। इतना उज्जवल और सौम्य युवा, लेकिन जून वू द्वारा जबरदस्ती उसे शाश्वत निंदा की अपरिवर्तनीय स्थिति में धकेल दिया गया। इस तरह का एक कपटी दिमाग लोगों में सहरन पैदा कर देता है। घृणित बेशर्मी? अदिति ने भौहें थोड़ी ऊपर उठाते हुए पूछा। उसने जी जिन को फर्श पर पड़ा देखा जो अभी भी खून की उल्टी कर रही थी। जी जिन के मुंह से निकली चेतावनी सुनकर अचानक अदिति के मुंह पर मुस्कान आ गई और उसके मुंह से हल्की सी हंसी निकल गई। उस हंसी ने जी जिन को तुरंत स्तब्ध कर दिया। उसने जून वू को कभी हंसते नहीं देखा था। ये पहली बार था। जी जिन, क्या आप अपनी पहचान भूल गए हैं? या क्या आप अपने पैलेस लॉर्ड को यह बताने के लिए वापस जाने की सोच रहे हैं कि क्योंकि आप ब्लड फींड पैलेस के यंग लॉर्ड के प्यार में पड़ गए हैं, इसलिए आपने अपनी और स्पिरिट जेड पैलेस की पहचान उजागर करने की कीमत पर एक पल के लिए भी संकोच नहीं किया? गुयिंग के साथ विश्वासघात करके उस योजना का खुलासा करके जो मैंने तुम्हें बताई थी?
अदिति की आंखें थोड़ी सिकुड़ गई। जी जिन की मूर्खता बहुत ही हास्यास्पद थी। जी जिन थोड़ा अचंभित हो गया। अदिति ने फिर कहा, जी जिन, आप स्पिरिट जेड पैलेस के शिष्य हैं। क्या आपको मुझे यह याद दिलाने की जरूरत है कि स्पिरिट जेड पैलेस आज तक केवल माउंट फू याओ में ही क्यों छिप सकता है? स्पिरिट जेड पैलेस के शिष्य बाहर की दुनिया में पैर रखने की हिम्मत भी क्यों नहीं करते हैं? आप सभी को अभी भी एक गुफा में छिपकर एक तुच्छ अस्तित्व में रेंगते हुए अपना जीवन क्यों जीना चाहिए? जैसे ही अदिति बोली, वह अपनी कुर्सी से खड़ी हो गई और जी जिन के सामने आने के लिए चली गई। वह नीचे बैठ गई और फिर जी जिन की ठोड़ी के नीचे एक उंगली फंसाई ताकि उसका सिर ऊपर उठे और उसकी आंखों में देखने को मजबूर हो सके। तुम्हारे कितने साथी वरिष्ठों और कनिष्ठों को बारह महलों ने पहले ही मार डाला है? अब आप वास्तव में मुझे बता रहे हैं कि मैं गुयिंग के खिलाफ साजिश रचने के लिए घृणित और बेशर्म हूँ। मैं न जानता था कि तुम इतने परोपकारी हो कि अपने ही शत्रु पर दया करोगे। हम अदिति की आवाज बहुत धीमी थी, लेकिन जब यह जी जिन के कानों में पड़ी तो इससे उसका पूरा शरीर अनियंत्रित रूप से कांपने लगा। जी जिन के होंठ हल्के से कांपने लगे और वह काफी देर तक चुप रही। फिर उसने हकलाते हुए कहा, young master Gu, young master Gu वैसा नहीं है। ऐसा कहने पर जी जिन ने अपना साहस बढ़ाया और जून वू का हाथ थप्पड़ मार दिया। युवा मास्टर गु बारह महलों के अन्य लोगों से अलग है। वह बहुत दयालु और सौम्य है। यहाँ तक कि जब उसे मेरी पहचान पता थी तब भी उसने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे मुझे नुकसान हो। वह मेरी रक्षा भी करना चाहता था और राज छुपाने में मेरी मदद भी करना चाहता था। जी जिन की आवाज लगातार बढ़ती रही। ऐसा लग रहा था कि वह जून वू को समझाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि वह खुद को मना रही थी। जून वू के शब्दों ने उसके दिल को झकझोर दिया था। उसने पहले इस बात पर विचार नहीं किया था कि गुयिंग की आंखों के सामने स्पिरिट जेड पैलेस के रहस्योद्घाटन से उनके महल पर किस तरह की विपत्ति आ सकती है, लेकिन उसने उस विचार को जारी रखने की हिम्मत नहीं की। उसका दृढ़ विश्वास था कि गुयिंग अलग थी। उसका मानना था कि गुयिंग निश्चित रूप से ऐसा कुछ नहीं करेगी जिससे उसे और स्पिरिट जेड पैलेस को नुकसान पहुंचे। दयालु, कोमल, अदिति हंस पड़ी। यह पहली बार था कि वह किसी को ऐसे रक्तप्यासु युवक का वर्णन करने के लिए दो ऐसे हास्यास्पद शब्दों का उपयोग करते हुए सुन रही थी। तुम्हें वास्तव में बाहर जाना चाहिए और चारों ओर अच्छी तरह से देखना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि शुरुआत में गुयिंग को क्लाउडी ब्रुक अकादमी द्वारा छोड़ने के लिए क्यों कहा गया था? अदिति ने पूछा। जी जिन ने सिर हिलाया। अदिति ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और फिर कहा, क्योंकि जब वह क्लाउडी ब्रुक अकादमी में था तो उसने एक युवा लड़की की आंखें खोद ली, सिर्फ इसलिए। उसे लगा कि उसकी बहुत सुंदर जोड़ी है। क्या? जी जिन ने अपनी बड़ी आंखें थोड़ी चौड़ी की, जो उसने अभी सुना था उस पर विश्वास करने में असमर्थ थी। किसी की आंखें खोद ली, गुयिंग? यह कैसे संभव हो सकता है? आप मुझसे झूठ बोल रहे हैं। यह नामुमकिन है। युवा मास्टर गु बहुत दयालु है, वह इतना घिनौना काम कैसे कर सकता है? आप स्पष्ट रूप से अपने लिए बहाने ढूंढ रहे हैं। जी जिन का पूरा शरीर कांप रहा था जब उसने जून वू को फटकार लगाई। अदिति ने फिर कहा, क्या मैं सच में तुमसे झूठ बोल रही हूँ या तुम खुद से झूठ बोल रहे हो? आपके अनुसार ब्लड फींड पैलेस किस प्रकार की जगह है?
यह सच है या नहीं, आपको तब पता चलेगा जब आप वापस जाएंगे और अपने महल भगवान से पूछेंगे। अदिति अच्छी तरह से जानती थी कि यद्यपि स्पिरिट जेड पैलेस भगवान स्पिरिट जेड पैलेस से बाहर नहीं निकलते हैं, लेकिन बाहर होने वाली हर चीज की ओर उनके पास स्वाभाविक रूप से उनके बारे में जानने के लिए अपने स्वयं के चैनल होंगे और गुयिंग किस तरह के व्यक्ति थे, यह अब बारह महलों के भीतर किसी भी प्रकार का रहस्य नहीं था। ऐसा नहीं हो सकता। तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो। युवा मास्टर गु शायद नहीं कर सकते। जी जिन अभी भी संघर्ष करना चाहता था, लेकिन अदिति की अंतहीन बकवास को सुनने का धैर्य खत्म हो गया था। फिर एक जोरदार आवाज सुनाई दी। अदिति का थप्पड़ जी जिन के ठीक चेहरे पर लगा था। यह थप्पड़ आपको स्पिरिट जेड पैलेस के सहयोगी के रूप में उपहार में दिया गया है। आप अपनी स्वयं की पहचान को स्पष्ट रूप से पहचानने में सक्षम नहीं हैं और मेरी और स्पिरिट जेड पैलेस की सुरक्षा की पूरी तरह से अनदेखी करते हुए दुश्मन के साथ मिलीभगत कर रहे हैं। जी जिन, क्या ऐसा हो सकता है कि आपका मस्तिष्क उस युवाता से इतना मोहित हो गया है जिसकी आप प्रशंसा करते हैं कि इसमें और कुछ नहीं भरा है? यदि कोई ऐसा दिन आता है जब blood fiend palace spirit jade palace पर कत्लेआम के लिए उतरता है, तो आपको यह स्पष्ट रूप से याद रखना चाहिए कि आप ही वह व्यक्ति हैं जिसने यह सब उन पर लाया है। अदिति उठ खड़ी हुई। सच कहा जाए तो वह ऐसे मूर्ख पर अपनी सांसें बर्बाद करने की जहमत नहीं उठा सकती थी जो लोगों को उनके असली रूप में नहीं देख सकता था। एक ऐसा मूर्ख जो सही गलत बताने में असमर्थ था, भले ही वह कितना भी कुछ कहे, इससे उसकी मूर्खता ठीक नहीं होगी। उसे बांधो और उसे स्पिरिट जेड पैलेस में वापस ले आओ। स्पिरिट जेड पैलेस लॉर्ड को स्वयं स्पष्ट रूप से देखने दे कि उनका शिष्य कितना मूर्ख है। अदिति ने किनारे बैठे ये गु से कहा। ये गु तुरंत आगे बढ़े और जी जिन को उठाया। उस पल में जी जिन अपने दिल में महसूस कर रही थी कि जून वू के शब्दों से डर के मारे उसकी आत्मा लगभग उसके शरीर से बाहर कूद रही है। तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो। क्या आपने भी यू यी को नहीं चुना है? क्या you Yi shadow moon palace से नहीं है? ऐसा क्यों है कि आप बारह महलों के किसी व्यक्ति पर भरोसा कर सकते हैं, लेकिन मैं गुयिंग पर भरोसा नहीं कर सकता? जून वू, यह स्पष्ट है कि आप क्षुद्र और संकीर्ण सोच वाले हैं, अपने तरीकों में क्रूर हैं, लेकिन आप बस इतने बड़े शब्दों से इसे उचित ठहरा रहे हैं। आपने जुगे यिन को मार डाला, आपने गु यिंग को फंसाया। तुम और सिर्फ एक अंधाधुंध हत्यारा, एक शैतान। आप स्पिरिट जेड पैलेस के सहयोगी होने का दावा करते हैं, लेकिन आपने यंग मास्टर गु को स्थापित करने के लिए मेरा इस्तेमाल किया। तुम तो बस एक घृणित पागल हो। जी जिन अभी भी बड़बड़ाना जारी रखना चाहती थी, लेकिन ये गु उसे मौका नहीं देने वाला था। उसने जी जिन का मुंह बंद कर दिया और उसे सुरक्षित रूप से बांध दिया, जिससे वह और हंगामा नहीं कर सका। अदिति ने जी जिन को देखा जो एक पागल कुत्ते की तरह व्यवहार कर रहा था, उसकी आंखों में जरा भी दया नहीं थी। आपका प्रयोग, अदिति ने सिर हिलाया, मैंने आपसे गुयिंग को योजना बताने के लिए कभी नहीं कहा। और यदि यह सच नहीं है कि आपने मुझे धोखा देने के लिए गुप्त इरादे पाल रखे थे, तो फिर गुयिंग कैसे जाल में फंस सकती है?
अधर्म में बने रहने से आत्मविनाश ही होगा। चूंकि आप उसके लिए इतना व्यथित महसूस कर रहे हैं, तो यह याद रखें, आज वह जिस स्थिति में है वह सब आपके ही कारण है। जी जिन को ऐसा महसूस हुआ जैसे उस पर बिजली गिरी हो, वह पूरी तरह से वहीं जमी हुई थी। यह सही है। यदि वह गुयिंग को यह सब बताने के लिए दौड़कर नहीं गई होती तो गुयिंग जुगे यिन को खोजने क्यों जाती? और जून वू की साजिश आखिर कैसे सफल हो पाएगी? अदिति ने वह सब इसलिए कहा था क्योंकि यह जी जिन के लिए आखिरी परीक्षा थी। उसने जी जिन के ठीक सामने दो रास्ते प्रस्तुत किए थे और उसने कैसे चुना यह पूरी तरह से उस पर निर्भर था। अगर जी जिन ने अपने दिल में जून वू को धोखा देने की कोशिश नहीं की होती तो उसके बाद सब कुछ नहीं होता।